हेलो class12 स्टूडेंट, आज हम एक नई कविता जिसका नाम है थिंग ऑफ ब्यूटी वो पढ़ेंगे। और इस कविता के जो कवि हैं या पोएट हैं, इनका नाम जॉन कीट्स है, जिनका जन्म 1795 में हुआ था और इनकी डेथ 1821 में हो गई थी, यानी मात्र 26 साल की उम्र में ही इनकी डेथ हो गई। और ये एक ब्रिटिश, बहुत ही फेमस ब्रिटिश रोमांटिक पोएट हैं। Although trained to be a surgeon, वैसे तो इन्हें ट्रेनिंग एक सर्जन की मिली थी, Keats decided to devote himself wholly to poetry, लेकिन कीट्स ने यह फैसला किया कि वो अपनी सारी ज़िंदगी कविताओं को समर्पित कर देंगे। Keats' secret, his power to sway and delight the reader, lies primarily in his gift of perceiving the world and leaving his moods and aspiration in term of language. और कीट्स की जो आ, सबसे छिपी हुई जो क्वालिटी है या सीक्रेट क्वालिटी जो है उनकी, वो ये है कि वो अपने अपने रीडर्स को, अपने पढ़ने वाले पाठकों को बहुत ही आनंद देते हैं। और ये आनंद इस वजह से है कि उनमें ईश्वर ने एक ताकत दी थी दुनिया को देखने की, गिफ्ट दिया था एक, कि कैसे दुनिया को देखते हैं और उस कैसे उसके मूड्स को पहचानते हैं, उसके एस्पिरेशंस को पहचानते हैं। और न सिर्फ दुनिया को देखना बल्कि शब्दों में उसे व्यक्त भी करना लैंग्वेज में, ये कला कवि को, कवि कीट्स को बहुत अच्छे से आती थी। इसीलिए उसके, उनके सभी कविताएँ जो है बहुत ही इम्प्रेसिव हैं। The following is an excerpt from his poem Endymion, a poetic romance. और ये जो कविता है ये एक बहुत ही लंबी कविता उन्होंने लिखी है, एंडाइमियन अ पोइटिक रोमांस। उसका एक छोटा सा हिस्सा है जो आपको पढ़ना है, ये जो कविता आपको पढ़ना है यहाँ पर वो। और ये कविता जो है एंडाइमियन, ये एक poem is based on the Greek legend, ये ग्रीक लीजेंड के ऊपर बेस्ड है, ग्रीक कहानी के ऊपर बेस्ड है, in which Endymion, a beautiful young shepherd and a poet who lived on the Mount Latmos, has a vision of Cynthia. और एंडाइमियन नाम का एक व्यक्ति जो था वो एक शेफर्ड जो था, गडेरिया वो था, जो, जो भेड़ों को चराता है, है ना, उसको शेफर्ड बोलते हैं। तो ये भेड़ों को चराता था और कवि भी था ये, और वो माउंट लैटमॉस पे रहता था। और तब उसे क्या हुआ, एक बार सिंथिया की विज़न या जो सपना जो है वो आया। द मून गॉडेस, ये सिंथिया कौन है? ये मून गॉडेस हैं। The enchanted youth resolved to seek her out and so wandered away through the forest and down under the sea. और वो उसकी खूबसूरती से इतना प्रभावित हुआ कि वो उसे ढूँढने निकला गॉडेस सिंथिया को, और वो उसको ढूंढ ढूंढते ढूंढते जंगल और समुद्र सब जगह घूमता रहा उनकी तलाश में, ठीक है? और इस दौरान जो खूबसूरती दुनिया की उसे नज़र आई, उसको कवि ने यहाँ पर व्यक्त किया है, पोइट ने। चलिए देखते हैं। A thing of beauty is joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness. एक सुंदर या खूबसूरत चीज़ जो होती है वो बहुत आनंददायक होती है और उसकी खूबसूरती कभी दूर नहीं होती, या आप कह कह सकते हैं कि एक अंतहीन होती है। अंतहीन यानी जिसका अंत ना हो, तो ये अंतहीन होती है और इस अंतहीन आनंद खुशी हमें देती है। But will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. एक खूबसूरत चीज़ जो होती है क्या करती है, एक छायादार पेड़ की तरह होती है, या आप कह सकते हैं कि आश्रय की तरह होती है। बार कहते हैं जो पेड़ों का झुरमुट होता है उसको, है ना। तो वो क्या करती है, एक आश्रय देती है हमें। और यहाँ पर हम क्या होते हैं कि हम बड़े शांत होकर सो सकते हैं, मीठे सपने देख सकते हैं, अच्छा स्वास्थ्य और विश्राम से भरी नींद यहाँ पर हमें मिलती है, सुकून मिलता है, है ना, प्रकृति के बीच में हमें। Therefore, on every morrow we are, are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. हर दिन क्या होता है कि हम एक जो सांसारिक वस्तुएं होती हैं वो हमें क्या करती हैं, धरती से बांध कर रखती हैं। हमेशा हम इनके पीछे भागते रहते हैं, है ना, और हमारे पास टाइम ही नहीं होता कि हम प्रकृति की सुंदरता को देख सकें। तो क्या करते हैं, और ये सब भौतिक चीज़ें होती हैं जो हमें हमें शारीरिक मानसिक सुख देती हैं, है ना, हम इसके पीछे भागते रहते हैं, है ना। A flowery band to bind us on earth, as spite of despondence of the human dearth, of noble nature, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made, uh, made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty uh, move away the bond. और उनका कहना है कि ये जो भौतिक सुख जो है जिसके पीछे हम भागते रहते हैं वो क्या होती है, वो हमें सच्चे सुख से दूर रखती है। जो सच्चा आनंद हमें मिलना चाहिए उससे हमें दूर रखती है। आप जानते ही हैं ये धरती जो है वो बहुत तरह के घृणा, लालच, नकारात्मक चीज़ों से भरी हुई है। और पोएट का कहना है कि ये नकारात्मक चीज़ें जो हैं हमें उदास कर देती हैं या मायूस कर देती हैं, लेकिन जब हम खूबसूरत चीज़ों को देखते हैं तो जो आनंद हमें मिलता है वो नकारात्मक ऊर्जा को हमसे हटाता है।
आपने अक्सर सुना ही होगा कि जब आप बहुत डिप्रेस्ड होते हैं या उदास होते हैं तो कभी भी कमरे के अंदर बंद होकर ना रहें, बाहर निकलें, है ना? पार्क में जाकर थोड़ी देर बैठेंगे या घूमेंगे तो आप खुद इसमें अंतर महसूस करेंगे कि आप में कितना अंतर आ रहा है। हो सकता है थोड़ी देर में प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने के समय आपके बहुत सारे प्रॉब्लम जो होते हैं उसका सोल्यूशन अभी आपको मिल जाता है है ना? या थोड़ी हिम्मत आ जाती है कि चलो मैं इस प्रॉब्लम को दूसरी तरह से सॉल्व कर सकता हूँ, है ना? या फिर ये आपको पता ही है दुनिया में तो बहुत सारी कठिनाइयाँ होती हैं और समस्याओं का समाधान भी हमें खुद, अगर मेरी समस्या है तो मैं खुद ही इसका समाधान ढूंढूँगी, है ना? समाधान हमें खुद ढूंढना होता है। वैसे शांत शांत मैं मन से अगर प्रकृति के पास आप बैठेंगे पार्क में या ऐसी कोई खुली जगह पे बैठेंगे तो आपको बहुत सुकून मिलेगा। तो कहीं ना कहीं कहीं कवि ये सब बात भी आपको समझाना चाह रहे हैं कि कि आप प्रकृति के पास आएँ, जो खूबसूरती है उसको देखें तो आपको बहुत सुकून मिलेगा। चलिए अब आगे पढ़ते हैं इस कविता को। मैंने तो बहुत सारा लेक्चर आपको दे दिया। हालाँकि कवि भी जो जॉन किट्स वो भी आपको यही सब समझाना चाह रहे हैं। अब देखिए आगे क्या है। For our dark dark spirit such the sun and the moon, trees old and young sprouting a shady boon, for simple simple ship such as uh, such are daffodils with a green world they live in and clear rills that is uh, that for themselves a cooling co- uh, covert make against the hot season the mid forest break. अब क्या है कि कवि कहता है कि चलिए एक लिस्ट बनाते हैं क्या क्या चीज़ें हैं जो हमें बहुत ही प्रकृति से हमें मिलती है और हमें आ, आ, हम उसका आनंद उठा उठा सकते हैं। तो क्या क्या चीज़ें आपने एक कहावत और भी सुनी होगी, beauty lie lies in the eye eyes of beholder, यानी कि देखने वाले की नज़रों में खूबसूरती होती है। तो भगवान कई चीज़ें तो बनाते हैं, जैसे सूर्य जो है वो हमें ऊर्जा देता है, चाँद जो है वो हमें क्या करता है, वो हमें अपनी सुंदरता देता है। चाँद को तो पता ही है कि एक ठंडक देने वाला ये माना जाता है ना, तो एक प्राकृतिक स्रोत माना जाता है ठंड देने वाला, जो जिसको बहुत कूलिंग इफेक्ट होता है उसका। फिर छाया देने वाले पेड़ होते हैं और हमारे आसपास बहुत सारी सुंदरता होती है, है ना। इसके अलावा भगवान ने तो पेड़ भेड़ जैसी साधारण जीव बनाए, हमारे जीवन को लाइवली बना देता है ये। और डैफोडिल जैसे फूल दुनिया को हरा और सुंदर बना देते हैं। फिर पानी की धाराएँ हमें गर्मी और गर्मी के मौसम में बहुत सुकून देती है, को cooling covert make against hot season. तो गर्मी के मौसम में जो ठंडक हमें मिलती है इनसे। और जंगलों में the mid forest brink rich with sprinkle of fair musk rose bloom. और फिर क्या होता है, जंगल जो है कई बार फव्वारों से या झरनों से भरा रहता है और वहाँ पर बहुत तरह के मस्क रोज़, एक तरह का फूल होता है, रोज़ है, वो खिलता है जो आँखों को बहुत ही आनंद देता है। And such too is the grandeur of the dooms who have uh, imagined for the mighty dead all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of immortal drink pouring unto us from the heaven, heaven's brink. और ये सब तो सुंदरता की बातें हैं जो बार बार कवि आपको बताता है। इसके अलावा भी कह, उनका कहना है कि आपने उन लोगों के बारे में सुना होगा जो अपनों की रक्षा करने में, उन वीरों की कहानियाँ भी आपने सुनी होंगी जो कि बहुत सुंदर और प्रेरणादायक होती हैं। उन्होंने अपना जीवन दान, जीवन ख़त्म कर दिया, बलिदान कर दिया तो अपने लोगों की रक्षा करने के लिए। ये सभी सुंदर चीज़ें भगवान ने इस धरती को दी है जो कि एक अमरता के फाउंटेन की तरह होती है, जो हमें जीने के लिए और अच्छाई पर अपना विश्वास बनाए रखने के लिए प्रेरित करती है। ठीक है, तो ये तो कविता है। और अब हम देखेंगे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं जो आप ध्यान रखेंगे। एक तो इसकी राइम स्कीम आप देख लीजिए। ए, मैंने तो बार-बार आपको सिखाया है राइम स्कीम कैसे बनाना है। तो आप देखेंगे लास्ट वर्ड जो है वो सेकंड लाइन के लास्ट वर्ड से कैसे राइम कर रहा है। तो आप पढ़िए इसको, for ever never keep sleep breathing wreathing earth dearth days ways all pall moon boon. ठीक है, तो हर दो, दो लाइनें आपस में राइम कर रही हैं। तो आप कैसे इसका, इस, इसकी नेमिंग करेंगे या नामकरण करेंगे, तो A B A A B B, चार लाइनें अगर आपको एग्ज़ाम में आ गई तो आप ए ए बी बी, अगर छः लाइनें आ गई तो A A B B C C, इस तरह से आप नाम देंगे इसका। ठीक है, ये तो हो गई राइम स्कीम। उसके बाद चलिए थोड़ा एलिटरेशन देखते हैं कि एलिटरेशन कहाँ कहाँ पर पोइट ने इस्तेमाल किया है। तो यहाँ देखिए क्या सिखाया था मैंने एलिटरेशन में, फर्स्ट लेटर जो होता है दो अगल बगल वाले वर्ड का सेम होता है, ठीक है, और कॉन्सोनेंट होता है। एक चीज़ ये भी ध्यान रखना, वॉवेल नहीं होता, कॉन्सोनेंट होता है। तो आप देखिए यहाँ पर वी रीदिंग, डब्ल्यू डब्ल्यू, तो यहाँ ये एलिटरेशन का एग्जाम्पल होगा। फिर यहाँ देखिए है नोबल नेचर्स, एन एन, तो ये नोबल नेचर जो है एलिटरेशन का एग्जाम्पल होगा। ठीक है, और तो मुझे लगता है कि आपको कविता बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी और आप इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप आसानी से इसका आंसर एग्ज़ाम में लिख पाएँगे। और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे बच्चे भी इसका लाभ उठा सकें। Thank you very much.